ओके, आई होप कि तुम लोगों ने जरूर सुना होगा ONDC के बारे में कि ONDC is the new future या फिर जो नेक्स्ट टेक्नोलॉजी है ONDC है, जैसे कि यूपीआई आया था, तो ऐसा लोग अभी क्यों कह रहे हैं एंड ONDC भी ट्रेंड में क्यों है, इसका मतलब क्या है एंड ये किस मार्केट में घुसने वाला है, तो इस सब के बारे में हम बात करेंगे इसी वीडियो में, जहाँ पे मैं आपको बताऊंगा ONDC के बारे में। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि ONDC का फुल फॉर्म क्या है। तो ONDC का फुल फॉर्म है open network for digital commerce, जिसका मतलब ये है कि ये एक ओपन सर्विस है सबके लिए। तो इस सर्विस में क्या मिलता है एंड ये क्यों अभी इतना पॉपुलर हो रहा है, तो इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले बात यह है कि ये किस तरह के सर्विस प्रोवाइड करेगा हमें। तो जैसे कि आप लोग देखते हो कि swiggy और zomato हमें किस तरह से फूड डिलीवरी करते हैं एंड वो रेस्टोरेंट से भी बहुत ही अच्छा खासा प्राइस चार्ज करते हैं। जैसे कि अगर किसी रेस्टोरेंट का प्राइस एक फूड का या फिर किसी प्रोडक्ट का प्राइस अगर हंड्रेड रुपीज़ है तो उसमें से thirty to thirty five to forty rupees उसमें से swiggy और zomato ही ले जाते हैं। तो, तो इसलिए जो रेस्टोरेंट ओनर्स होते हैं उस फूड के प्राइस को ऑलरेडी उतना बढ़ा कर लिखते हैं जितना वो swiggy चार्ज करने वाले हैं, जिससे कि उनके फूड के प्राइसेस पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। यानी कि जो फूड प्राइसेस आपको हंड्रेड रुपीज़ से मिलते थे, अभी रेस्टोरेंट्स वो आपको शो करेंगे swiggy एंड zomato पे वन थर्टी फाइव या फिर वन फोर्टी का आपको शो करेगा, जिससे swiggy एंड zomato कट करने के बाद भी उनका जो रेगुलर प्राइस रहेगा वो रह जाएगा। तो इसलिए रेस्टोरेंट ओनर्स क्या करते हैं कि अपने फूड के प्राइसेस को ऑनलाइन बढ़ा देते हैं, तो जो कि आपने खुद एक्सपीरियंस किया होगा swiggy और zomato में। तो इसी को ब्रेक थ्रू करने के लिए आया है ONDC और ये गवर्नमेंट की तरफ से है। तो ये क्या करता है कि आपको इसी तरह के सर्विस देगा but with a very low cost amount, यानी कि रेस्टोरेंट ओनर्स को भी ये बहुत ही कम चार्ज करेगा एंड आपको भी ये बहुत कम चार्ज करेगा, जिससे कि क्या होगा कि बहुत ही लो कॉस्ट में ये हमें एक इफेक्टिव डिलीवरी सर्विस देगा, जिससे कि क्या होगा कि ये जो zomato, swiggy एंड जो Flipkart and Amazon है उनके मार्केट में भी ये घुसने ही वाला है। तो इन सबको हटाने के लिए ही गवर्नमेंट ने इस तरह की सर्विस को लॉन्च किया है एंड ये अभी लॉन्च नहीं किया गया ONDC को, इसे सितंबर 2022 में बेंगलुरु में लॉन्च कर दिया गया था। एंड अगर आप देखोगे अभी ONDC की जो यूजर्स है वो 40% वो बेंगलुरु से ही है एंड जो 40% ये मुंबई, दिल्ली और बाकी स्मार्ट सिटीज़ से हैं। उसके बाद जो 20% है ये बाकी 200 सिटीज़ जो कि इंडिया में है उसमें से हैं। तो बेंगलुरु इसमें बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्योंकि उसमें सबसे पहले लॉन्च किया गया था। एंड अभी आप यही देखोगे कि 10,000 डेली यूजर्स हैं इस ONDC सर्विस के, और ये रेस्टोरेंट ओनर्स के लिए भी बहुत ही अच्छी बात है। इस तरह की अगर सर्विस आती है तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगा एंड उन्हें अपने फूड के प्राइसेस को इंक्रीज नहीं करना पड़ेगा। और एक बात, बहुत लोगों को ये लगता है कि ONDC का कोई ऐप आएगा और वो प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर में जाकर सर्च करते हैं, लेकिन उन्हें कोई ऐप नहीं मिलता क्योंकि ये कोई ऐप है ही नहीं, ये एक सर्विस है बाय गवर्नमेंट, जिससे कि क्या होता है कि वो फूड डिलीवरी सर्विस देंगे। एंड इसे आपको अगर एक्सेस करना है तो आप पेटीएम, मीशो या, या फिर फोनपे जैसे सर्विसेज पर आप जाकर देख सकते हो। एंड ये धीरे धीरे रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है एंड आपको बाकी ऐप्स में भी देखने को जरूर मिल जाएगा कुछ ही दिनों में, जहाँ पे आपको गूगल पे में भी आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो ये जो सर्विस ये पूरी तरह से यूपीआई जो कि गवर्नमेंट ने कुछ सालों पहले लाया था उसी का एक रेप्लिकेटेड वर्जन है, जिसमें गवर्नमेंट इस मार्केट में घुसती है एंड इसे ब्रेक थ्रू करती है। एंड इसी तरह से डिलीवरी सर्विस में भी उन्होंने यूपीआई की तरह ही इसमें घुसा है और इस मार्केट को ब्रेक थ्रू करने का वो ट्राई कर रहे हैं, जिससे कि वो लो कॉस्ट में फूड को प्रोवाइड कर पाएंगे।
एंड आपको भी लग रहा हो कि बाकी ऐप्स इसे सपोर्ट क्यों करेंगे, तो जैसा कि आप देखोगे यूपीआई जब आया था उसे भी इन्होंने सपोर्ट नहीं किया था, लेकिन जब उन्हें पता चला कि UPI is the next future तो सारे के सारे ऐप्स में अभी आपको यूपीआई देखने को ही मिल जाएगा। जैसे कि पेटीएम में क्या होता था कि अगर आपको पैसे ट्रांसफर करने तो आपको पेटीएम वॉलेट या फिर बैंक टू बैंक ट्रांसफर करना पड़ता था, लेकिन यूपीआई के आने के बाद अभी जो उनका मेजर शेयर ऑफ ट्रांसफर है वो यूपीआई से ही होता है। एंड वॉलेट का जो मार्केट था वो खत्म ही हो चुका है इंडिया में, अभी जो है यूपीआई ही है। तो इसी तरह से ONDC भी अभी इंडिया में सर्विसेज लेके आएगा, जिससे कि सारे ऐप्स को एक्सेस देना पड़ेगा। और इससे ये होगा कि आपको कोई नया ऐप इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा कभी फूड डिलीवरी के लिए या फिर कुछ फर्नीचर डिलीवरी के लिए। ये आपको फ़ोन पे जो आप यूज़ कर रहे हो या फिर जो पेटीएम यूज़ कर रहे हो या फिर जो मीशो ऐप यूज़ कर रहे हो उसमें ही आपको इनबिल्ट मिल जाएगा। और अगर मैं बात करूँ इसके जो कमीशन है ये बहुत ही ज़्यादा कम होने वाले हैं, ये ओनर्स के लिए भी कम होने वाले हैं एंड जो रिसीव करने वाला है उनके लिए भी कम होने वाले हैं, क्योंकि इसमें जो पेटीएम है वो बहुत ही एक मिनिमल अमाउंट कट करेगा उस ओनर से, इसके बाद वो सर्विस दे देगा इन्हें। तो बेसिकली ONDC ये करेगा कि buyers, sellers, payment, logistics and providers को एक साथ कंबाइन कर देगा और हमें एक सर्विस दे देगा, जिसके बाद क्या होगी मर्चेंट्स इसे यूज़ करके हमें सर्विस दे पाएंगे। एंड अभी अगर आप लोग सोच रहे हो कि आपको ONDC से अगर ऑर्डर करना है तो आप कैसे करोगे, तो इसके लिए कोई ऐप नहीं आता जैसा कि मैंने कहा। तो इसमें क्या करना है कि आपको पेटीएम जैसे ऐप में अगर आपके पास पेटीएम है तो आपको पेटीएम में जाना है और सर्च वाले ऑप्शन में जाके आपको ONDC लिखना है, जिसके बाद जो रेस्टोरेंट्स या फिर जो बाकी सर्विस है जो ONDC के अंडर है वो वहाँ पे आ जाएंगे और वहाँ पे आप उन्हें क्लिक करके वहाँ से ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। इसके बाद पेटीएम एक बहुत ही मिनिमल अमाउंट कट करेगा उसमें से उस फूड प्राइस से एंड आपको वो सर्विस प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो इस तरह से आप पेटीएम या फिर बाकी जो ऐप्स जैसे कि फोन पे में आ चुका है, पेटीएम में आ चुका है या फिर मीशो में आ चुका है, तो इस तरह के ऐप से आप ऑर्डर प्लेस कर सकते हो एंड ये धीरे धीरे बाकी सारे ऐप्स में भी आ ही जाएगा। एंड अभी तो ONDC सिर्फ फूड के सर्विसेज में या फिर जो छोटे छोटे सर्विसेज है उनमें है, लेकिन वो धीरे धीरे क्या करेगा कि जो Flipkart और Amazon कर रहा है, जिस तरह से हमें प्रोडक्ट सप्लाई करता है इन्वेंट्री बना के या फिर जो बाकी सर्विसेज बना के, उसी तरह से इसमें भी ONDC घुस जाएगा एंड धीरे धीरे हमें ONDC ही हर जगह देखने को मिलेगा। जिससे क्या होगा, ये जो डुओपोली क्रिएट की है मार्केट में, जैसे कि Flipkart और Amazon ने इस तरफ कमर्शियल में कर दिया है एंड swiggy और zomato में इस तरफ फूडीज की तरफ जो किया है डुओपोली, इन्हें वो खत्म कर देंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, जिससे कि क्या होगा कि हमें बहुत ही लो प्राइसेस में प्रोडक्ट्स मिलेंगे जो कि हम सबके लिए बहुत ही अच्छा है एज ए कंज्यूमर। तो ये तो सारी हो गई बेनिफिट्स की बात। अब मैं बात करता हूँ इसके डिसएडवांटेजेस की कि इसमें डिसएडवांटेजेस क्या क्या हैं। तो जैसा कि अगर एक ओनर अभी ONDC में सर्विसेज ले रहा है, यानी कि वो सप्लाई करता है ONDC से, तो उसमें क्या होगा कि ONDC एक सर्विस ही है बस, वो सर्विस उसमें उन्हें क्या होगा ऑर्डर मिल जाएगा, बट उनके बाद उसके बाद क्या होगा कि उन्हें अपने डिलीवरी पार्टनर या फिर डिलीवरी बॉय से वो ट्रांसफर करना होगा। यानी कि अभी रेस्टोरेंट्स के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाएगी कि उन्हें ये प्रोडक्ट डिलीवर करने होंगे। एंड अगर कभी ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेड से ज़्यादा अगर ऑर्डर्स आ जाते हैं तो वो रेस्टोरेंट्स के लिए बहुत ही बड़ी बात हो जाएगी। अगर उनके पास ये डिलीवरी बॉयज या फिर जो डिलीवरी सर्विसेज है अगर वो नहीं होंगे तो वो डिलीवर भी नहीं कर पाएंगे। तो इससे क्या होगा कि रेस्टोरेंट ओनर के पास एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाती है कि उन्हें ये ऑर्डर डिलीवर करना होगा अपने ही डिलीवरी बॉय से। तो पहले क्या था कि swiggy और zomato बस ऑर्डर लेते थे, उनके एक डिलीवरी बॉय आता था, उन्हें सिर्फ ऑर्डर लेके जाता था। पहले सिर्फ रेस्टोरेंट ओनर्स को फूड बना के देना पड़ता था और डिलीवरी बॉयज आकर ले जाते थे। लेकिन अभी क्या होगा ONDC में कि उन्हें अपना एक डिलीवरी सर्विस सेटअप करना होगा या फिर किसी तरह के डिलीवरी बॉयज़ को उन्हें रखना होगा जो कि उनके फूड प्रोडक्ट्स की या फिर जो बाकी चीज़ों में वो डील कर रहे हैं उन्हें वो डिलीवर कर पाए कस्टमर्स को। इसके बाद एक प्राइवेसी से रिलेटेड भी कंसर्न ये है कि swiggy और zomato क्या होता है कि वो अपने कस्टमर्स का यूजर और डाटा किसी को शेयर नहीं करते। लेकिन ONDC में क्या होता है कि अभी जो अगर कुछ ऑर्डर आए तो ONDC अपने सारे डेटा को या फिर जो कस्टमर्स का इंफॉर्मेशन है वो उन रेस्टोरेंट ओनर्स को शेयर करेगा, जिसके बाद ही वो ऑर्डर को दे पाएंगे। तो इससे डाटा का भी कंसर्न या फिर जो प्राइवेसी का कंसर्न है वो हमें देखने को मिलेगा ONDC में। अभी देखते हैं कि गवर्नमेंट इसे किस तरह से टैकल करती है एंड इसका कोई सोल्यूशन निकलता है या फिर नहीं। जैसे कि यूपीआई के आने के बाद बाकी प्लेटफॉर्म्स को फोर्सफुली इसे अपने ऐप्स में इंक्लूड करना पड़ा क्योंकि ये फीचर था पेमेंट मेथड का। इसी तरह से अभी जो ONDC ये डिलीवरी सर्विस का एक न्यू फीचर आया है इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से, तो उन्हें भी धीरे धीरे अपने प्लेटफॉर्म से इसे इंक्लूड करना पड़ेगा, नहीं तो वो पीछे रह जाएंगे। तो ये हमें ज़रूर बाकी ऐप्स में देखने को मिलेंगे और कुछ ही दिनों में आप देखोगे आपके सारे ऐप्स में ये ONDC का सर्विस आपको मिल जाएगा। सो I hope कि आपको ONDC के बारे में सब कुछ पता चल गया होगा, जहाँ पे मैंने आपको सब कुछ बताया कि ये कब लॉन्च हुआ था, ये क्या करेगा और ये कैसे यूज़ करते हैं इसे। एंड अगर ये वीडियो को कभी भी अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, जिससे कि मैं आपके लिए ऐसे वीडियोस लाता रहूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.